जहिन सातियो देखे आरपे से जो फर्स ग्रेड एक्जाम की न्यू वेकेंसी आने वाली है उसको लेकर देखे यहाँ पर एक अच्छी खबर है आपके सामने देखे आप सभी को पता है कि 4445 पदों की जो स्विकर्ती सरकार के द्वारा भेजी गई थी उतने सीटे तो फिक्स आएगी फर्स ग्रेड के अंदर गत अब देखे हाली में जो काउंसलिंग ओडर है वाइस प्रिंसिपल के वो जारी कर दिये गए है तो इसे भी फर्स ग्रेड के काफी सारे पद खाली होने वाले हैं और ये पद और आगे वाले जो 4455 है वो सभी मिलकर मेरे साब से 7000 के आसपास में फर्स ग्रेड की जो न्यू वेकेंसी वो आपको देखने को मिल सकती है इसके अलावा जो पहले की जो जितने भी मध्यमिक स्कूल है जिनको बाद में उच मध्यमिक में कनवर्ट किया गया है अगर उनमें नए सीटो को सजित किया जाता है तो फर्स ग्रेड की वेकेंसी 10,000 प्लस भी आ सकती है लेकिन अभी तक नए पदों की स्विकर्ती नहीं की गई है तो ये कहना थोड़ा मुश्किल है कि 10,000 या इससे अधिक वेकेंसी आ सकती है लेकिन वाइस प्रिंसिपल का जो देखिए आपर ये पूरा जो काउंसलिंग का कारिकरम रहने वाला है वो जारी कर दिया गया है विका निर के द्वारा विकादेर निदेशाले के द्वारा तो निश्चिती फर्स्टेट के पद खाली होंगे जितने भी पद खाली होंगे उनकी जो कार्विबाग को सुचना बेज जाएगी उसके बाद में RPC के पास में इसके सुचना आएगी और न्यू वेकेंसी आपके जारी होगी तो इसके कम से कम 2-3 मेने का समय लग सकता है तो निश्चिती मेरे साब से अक्टूबर तक आपकी वेकेंसी वो आनी चाहिए लेकिन अगर एक दो मेने आगे पीछे भी रहता है तो भी कोई बात नहीं लेकिन जब तक वेकेंसी ना आए अपनी तियरी इतनी अच्छी कर लीजिए कि आपका सेलेक्शन सुनिश्चित होना चाहिए क्योंकि देगे प्रतिक वेकेंसी के अंदर अगर 3-3 साल लग जाता है अगर एक वेकेंसी में सेलेक्शन नहीं होता है तो फिर बाद में काफे दीक मुश्किल हो जाता है तो जब तक वेकेंसी नहीं आए आपको उससे पहले पूरतर तीयार हो जाना है, तो अपने तियारी को एक मजबुत धार दीज़िए और अपने लक्षे को पाने के लिए आप हर परियास करिये ताकि आप सफल हो सके आप अपना और अपने परिवार का नाम रavan कर सके और अपनी जो परिस्तीतिय हैं उनको चेंज कर सके इन देखिए छोटा से एक अफदेर था वाइस प्रिंसिपल के जो नए पद स्रजित किये जा रहे हैं तो उनकी इसे से फर्स वेट के पद निश्टी दूरुप से खाली होंगे जो की आपको न्यू वेकेंसी में इनके जो पद हैं वो देखने को मिलेंगे तो आप अपने तेयरी को अच्छे से धार दीजिएगा और एक चीज आपसे कहूंगा कि आप लगे रहो इमानदारी से अगर आप इमानदारी से लगे रहे तो निश्टी तूरूप से आप सफल हो जाएंगे मैं अब देखिए मुझे भी काफी लोग णिश्टप करते थे जब मैं तेयरी करता था इसके अलावा काफी लोग कहता थे ःभी तक तुमारी नवखरी करके अपने श्टड़ी की और अधिया भगपरती के अंतरगत अपना चयन पर्तम प्रयास के अंतरगत सुनिश्चित किया यह सब भी जो चीज है हम प्राप्त कर सकते हैं अगर हम इमांदारी बढ़ते देखिए अधिकतर जो लोग है वो इमांदारी से तेर नहीं कर पाते है इमांदारी का यहाँ पर मेरा अर्थ है निरंतर रूप से अपने अधियन को जारी रख पाना आपको हमेशा 5-6 घंटे पढ़ने हैं तो पढ़ने हैं मैं भी देखिए यूट्यूब पर वीडियो डालने के अलावा भी इतना पढ़ता था तब जाके यूट्यूब के साथ में सरकरी नौगरी में मेरा सेलेक्शन हो गया 2021 में भी काफी अच्छे अंक थे लेकिन आप सभी को पताए L2 की जो वेकेंसी हो कैंसल कर दी गे थी फिर भी इसवर की क्रिपा से और बाद में जो मेरी मेहनत है मैंने जो इमांदारी बढ़ती उसके कालन मेरा सेलेक्शन हो ग आप सफल होंगे लेकिन ये की चीज कोंगा निरंत रूप से अपनी जो अध्यन है उसको जाली रखे और लक्षी बना के चले कि इस बार मुझे फरस्ट गेट में अपना सेलेक्शन लेना है तो लेना है इससे सही देखिए आप जो अधिक से अधिक पढ़ पाएंगे अध किसी भी एक्जाम को क्रेक करने के लिए तो आप जितना अधिक पढ़ेंगे अधिक उस्पराण कर पाएंगे याद कर पाएंगे और यह जो जितने चीजें हैं वो आपकी एक्जाम में आपका साथ देगी जितना कम आपका रिवीजन होगा, जितने कम बार आप पढ़ेंगे, तो फिर एक्जाम में कन्फूजन की स्थिती रहेगी, जो की काफी खराब स्थिती होती है, क्योंकि वापस वह चीज है, अगर एक वेकंसी से केंतरगत अगरा सेलेक्शन नहीं होता है, तो बाद में और मुझसे किसी भी प्रगार की आपको उगर हेल्प चाहिए, तो आप बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंतरगत, धन्यवाद